दोस्तों नमस्कार आईए एक बार फिर से आपका हमारे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत हैं दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि वैक्ति की उम्र बढ़ने के साथ साथ मुझे और डाड़ी के बाल भी सफेद होने शुरू हो जाते हैं ये एक आम बात है लेकिन समझना तब बढ़ जाती है जब आपकी एज कमी लेकिन फिर भी आपके डाड़ी मुझों के बाल सफेद होने लग गए हैं तो ऐसे में डाड़ी मुझों के बाल ब्लेक ना होने की वचाह से लोग शेविंग करते हैं और अपने सफेद बालों को चुपाते हैं लेकिन कुछ तो आईए कुछ नुस्के जो हैं वो हम जान लेते हैं और अगर आप उन्हें अपना लेते हैं तो आप दोबारा से अपने डाड़ी मुझों के बालों को काला कर सकते हैं ब्लेक कर सकते हैं लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और नौटिफिकेशन बेल जो आपको दिखरा है उसको प्रेज कर दीजिए और किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आपको हो रही है कोई शमश्या है तो उसके आप अगर नुसके जानना चाहते हैं तो वीडियो की निचे कमेंट कर शराब पेना दूसरा जो है वो पुछ लोगों को यह शमश्या अनुवाइशिक होती है पीड़ी दर पीड़ी डाड़ी मुच्छों के बाल अपने आपी सफेद होना शुरूर होते हैं तीसरा है मानसिक तनाव के कारण भी हमारे जो डाड़ी मुच्छों के बाल है चाहे वो सर के बालों वो सभी सफेद होने लगते हैं तनाव के कारण तो आएव हम जान लेते हैं कि डाड़ी के सफेद बाल को हम कैसे काला कर सकते हैं कैसे ब्लैक कर सकते हैं इसके उपाए और कुछ देशी घरेलिन उसके अपना कर तो सबसे नंबर वन पर आता है पुदिने की चाय से डाड़ी के सफेद बालों को काला कर सकते हैं रोजाना पुदिने की बनी चाय को पीने से डाड़ी की खुई हुई जो रंगत होती है वो वापस आने लगती है और मुचों के बाल भी वापस से काला होने लगते हैं अगर आप चाहें तो डाड़ी मुचों के बाल ज अच्छे से उबाल लें फिर ठंडा होने के बाद वो जो तेल होता है उसे मोच और डाड़ी की मालेश जरूर करें प्रोजाना ये उपाय करने से आपको कुछी दिनों में ये जानने को मिलेगा कि आपके जो डाड़ी के बाले वो दोबारा से ब्लैक होने शुरू हो चुके हैं नमबर त्री पर है डाड़ी के पगने की समश्या का इलाज करने के लिए आप आवले का रस का सेवन जरूर कर सकते हैं कम से कम यह एक महिने तक रोजाना करें यह उपाय बहुत कारगर माना गया है सारवे के उसाब से भी काफी अच्छा रिजल्ट इसको मिला है आप चाहे सबसे पहले आप 100 ml पानी लेकर उसमें कड़ी के पत्ते डाल कर अच्छे से उबाले जब यह पानी आदा रह जाए तो गेस बंद कर दीजिए उसके बाद में ठंडा होने के बाद पिए रोजाना यह देसे नुसका अपना कर आप अपने धाड़ी मुच्छों के बालों को बाला होते हुए देखेंगे नंबर फाइब आखरिन उसका हम आपको बताने जा रहे हैं आप चाहे तो डाड़ी के सपेद बालों को अलू के इस्तमाल से भी ब्लैक कर सकते हैं आपने सही सुना आपको बस अलू के पेश्ट में डाल का पेश्ट मिलाकर मुच्छों लग रहोगा तो आप इसे अप इस्तमाल भी कर सकते हैं लेकिन मैं आपको एक और उपाया भी बताता हूँ आप गाई के मकन से भी डाड़ी की मालिश कर सकते हैं आप चाहे तो पपीते के रश्ट से भी बालों का जो वाइट बने वो दूर कर सकते हैं उसके बाद में प्य जरूर पसंद आए होंगे अगर वीडियो पसंद आए हैं तो वीडियो लाइक कर दीजी शेयर कर दीजी वाट्स ओफ फेस्बुक पर सभी के साथ शेयर जरूर करें अपनी राय कमेंड में दीजी और इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल सब्सक्राइ करें नोटिफिकेशन बेल आप देख रहें उसको प्रेस करना बिल्कुल ना पुले फिर मिलते हैं ऐसे नए वीडियो के साथ नमस्कार